CoronaVirus को लेकर जिस तरीके से चिंताएं बढ़ी हैं और संसद भवन परिसर में इस वक्त हमारे साथ हैं बात करने के लिए Aam Aadmi Party के सांसद Bhagwant mann. Bhagwant mann जी, आप पंजाब से आते हैं और ख़ास तौर से देखें आप जब CoronaVirus को लेकर पूरा व्यापक असर दिखाई दे रहा है, इंडस्ट्री पर अलग असर दिखाई दे रहा है, जागरूकता बढ़ी है, संसद में इसको लेकर आपको लगता है पर्याप्त इंतजाम है?
देखिए, CoronaVirus पर संसद में चर्चा हो चुकी है। सभी सांसदों ने अपने अपने क्षेत्रों की बात रखी है और विदेश मंत्री ने आश्वासन भी दिया, स्वास्थ्य मंत्री ने भी आश्वासन दिए हैं। मैंने भी जो इटली में पंजाबी और यूरोप में, जर्मनी में, फ्रांस में जो पंजाबी फंसे हुए हैं, उनकी बात मैंने रखी है कि कब उनको लेके आया जाएगा। और उनमें से दिक्कत ये है कि कुछ उस उनमें से इलीगल माइग्रेंट्स हैं, इमिग्रेंट्स हैं, तो वो हॉस्पिटल भी नहीं जा सकते क्योंकि उनको डर लगता है कि शायद हमें गिरफ्तार करके वापस डिपोर्ट ना कर दिया जाए। तो ऐसे में कुछ ना कुछ स्पेशल उपाय करने की ज़रूरत है और इलाज तो इसका अभी है नहीं, परहेज ही हो सकता है। तो हम तो यही दुआ करेंगे कि भारत में, क्योंकि ये डॉक्टरों के द्वारा बताया जा रहा है कि गर्मी बढ़ने से शायद ये अपने आप ख़त्म हो जाएगा, तो यही दुआ कर सकते हैं।
लेकिन ये तो एक, अगर देखें आप तो एक व्यापक बीमारी के तौर पर इसकी पहचान हुई है और आपदा घोषित किया गया है देश में भी इसको। आपको लगता है बीमारी से निपटाव के लिए सरकार ने जो बड़े कदम उठाए हैं वो पर्याप्त हैं और आगे क्या कदम उठाने चाहिए?
देखिए, इसको डब्ल्यू एच ओ ने भी महामारी घोषित कर दिया है, भारत में भी इसको महामारी घोषित कर दिया गया है। और स्वास्थ्य मंत्री ने कहा है कि बावन लैब्स तैयार की गई हैं और जितने भी बाहर से आते हैं उनका पंद्रह अप्रैल तक उनका रोक लगा दी गई है। अगर कोई इसका पॉजिटिव पाया जाता है, उसके साथ जिन्होंने ट्रैवल किया है उनको भी मतलब टेस्ट किया जा रहा है। पंजाब में तीन सौ पचपन लोग ऐसे हैं जो विदेश से आ गए लेकिन मिले नहीं अभी तक, उनकी तलाश जारी है, कहीं वो अपने रिश्तेदार के पास, क्योंकि क्या होता है कि चौदह पंद्रह दिन के लिए वो आते हैं अपने रिश्तेदारों को मिलने या कोई अपना शादी ब्याह अटेंड करने के लिए, दुख सुख में कहीं, तो चौदह पंद्रह दिन के लिए ही आइसोलेशन में रखा जाता है। तो शायद इस डर से वो शायद अपने आप को डिक्लेयर ना कर पा रहे हों कि हम कहाँ रह रहे हैं, लेकिन वो जहाँ भी हैं, आपके माध्यम से मैं कहूँगा कि एक बहुत बड़ी आपदा है, महामारी इसको घोषित कर दिया गया है। वो अपने आप को डॉक्टरों के पास लेके जाएं, चेक करवाएं, पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, डर डरने की ज़रूरत नहीं है। हाथ साफ रखें और कोशिश करें कि भीड़ वाले जो इलाके हैं उनसे बचा जाए।
और संसद की बात करें, अगर संसद में इसके इंतज़ाम को लेकर आप संतुष्ट हैं?
फिलहाल तो संसद में तो कोई ऐसा इस तरह का कोई चर्चा नहीं हुआ। हाँ, बात चल रही थी कि शायद Corona virus की वजह से ये सत्र जो है वो थोड़ा उसको उसको पोस्टपोन करके आगे लेके जाया जा सके, लेकिन अभी तक ऐसा तो स्पीकर ही डिसाइड करेंगे जब।
धन्यवाद बात करने के लिए। और CoronaVirus को लेकर चिंताएं बढ़ी हुई हैं, लिहाजा भगवंत मान भी CoronaVirus को लेकर अपनी बात रखते हुए। कैमरामैन विदर्भ के साथ प्रदीप कुमार, टोटल न्यूज़ दिल्ली।